हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। हर किसी को कुछ ना कुछ पसंद है या पसंद नहीं होता, लेकिन panipuri ऐसी चीज़ है जो हर किसी को पसंद होती है। तो चलिए आज हम बनाते हैं panipuri. इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कटोरी गेहूं का आटा लिया है और आधा कटोरी ही इसमें हम सूजी डालेंगे। तो ये सूजी मोटी वाली है, पतली वाली भी ले सकते हैं आप, जो भी आपके पास है वो ले लीजिए आप। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे या आधा छोटा चम्मच। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हमें सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। तो पानी मैंने नॉर्मली लिया है, जो पीते हैं हम वही वाला है ये। और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालिए और इसे सॉफ्ट जैसा हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही हमें तैयार करना है इसे। अब इसे एक पॉलीथीन में कवर करके हम लगभग 20 मिनट से आधा घंटा के लिए रख देंगे। अब हम इसके लिए पानी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी जितना धनिया की पत्ती ली है, चार पांच हरी मिर्च है और एक से डेढ़ इंच यहाँ पर अदरक का टुकड़ा है। तो तीखा आप जितना खाना पसंद करते हैं उसके हिसाब से यहाँ पर डाल लीजिए। तो सारी चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल लेंगे। इसमें मैंने बर्फ़ का टुकड़ा भी डाला है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। अदरक को इस तरह से हम काट लेंगे छोटे-छोटे पीस में ताकि इसे पीसने में आसानी हो। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे या एक छोटा चम्मच। और ये लीजिए, पानी के लिए चटनी बन करके तैयार है। इसे हम एक बर्तन में खाली कर देंगे और ज़रूरत के हिसाब से और पानी डाल करके इसे रख देंगे साइड में। यहाँ पर मैंने पाँच से छः घंटे के लिए इमली को भिगो करके रख लिया है। तो इसे मैंने गर्म पानी में भिगोया था, इसलिए ये जल्दी भीग गई है। अब इसका जितना भी पल्प है हम इसे निकाल लेंगे एक छन्नी की सहायता से। तो देखिए जितना भी इसका पल्प है वो निकल आया है और जो भी इसमें फाइबर है वो अलग हो गए हैं। अब इसमें भी दो कप पानी डाल करके हम इसे रख देंगे साइड में। और इसी में से चार चम्मच मैंने ये जो तीखा वाला पानी है उसमें डाला है खटाई के लिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने नींबू का यूज़ नहीं किया है। अब ये जो बाकी का इमली पानी है इसमें हम गुड़ डालेंगे। पर सौ ग्राम जितना गुड़ डाला है मैंने, आप स्वाद के अनुसार डालिए या थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिए, उसके बाद में आप कम ज़्यादा कर सकते हैं इसे। और गुड़ की जगह आप शक्कर भी डाल सकते हैं। अब इसे हम गैस पर चढ़ा देते हैं ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए इसमें। अब यहीं पर एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है लेकिन इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और एक चम्मच यहाँ पर मैंने काला नमक डाला है। एक उबाल ले लेंगे हम इसमें। उबाल आ चुकी है, गैस को हम बंद कर लेंगे। और ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर आया इसमें। अब यहाँ पर हमें पानी के लिए मसाला बनाना है। तो उसके लिए मैंने एक चम्मच धनिया लिया है साबुत, एक चम्मच सौंफ है और एक चम्मच ही जीरा है। एक दो मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे ताकि इनका मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाए और अच्छे से हम इसे पीस सकें। तो देखिए भून चुकी है, इसमें से खुशबू आने लगी है। अब गैस को बंद कर लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाए इसे पीस करके हमें इसका पाउडर बनाना है। तो लीजिए पाउडर तैयार है। अब इसमें से एक चम्मच लेंगे और ये जो तीखा पानी हमने बनाया है उसमें डाल देंगे।
और एक चम्मच मीठा पानी है उसमें भी डाल देंगे। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप इसी में काली मिर्च भी डाल करके पीस सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच काला नमक डालेंगे और एक चम्मच यहाँ पर मैंने चाट मसाला डाला है। जो मीठा पानी हमने बनाया है उसमें भी एक चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। और यहाँ पर आप पानी को टेस्ट करके देख सकते हैं, नमक कम ज़्यादा जो भी लगता है आपको यहाँ पर मिला लीजिए आप। तो पानी तैयार है, चलिए अब हम आटा को चेक कर लेते हैं। तो देखिए आटा कितना हार्ड हो चुका है पहले से, सूजी ने जितना भी पानी था उसे एब्जॉर्व कर लिया है। अब इसे इस, इसी तरह से हम खींचते हुए लगभग 10 मिनट तक इसे हमें और गूंदना है। हल्का गुनगुना सा इसमें हम तेल डालेंगे और इस तरह से अच्छे से मसल लेंगे। तो इसे बनाने में बहुत मेहनत लगती है, आप जितना ताकत लगा सकते हैं यहाँ पर लगा लीजिए। और इसे एकदम सॉफ्ट करना है हमें। आप चाहें तो इसे किसी स्लैब पर रख सकते हैं और अच्छे से इसे खींच खींच करके इसे इस तरह से हमें गूँथना है। तो इसी तरह से मैंने इसे 10 मिनट के लिए और गूँथ लिया है। और देखिए अब थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो चुकी है आटा पहले से। इसमें लगभग दो चम्मच जितना मैंने तेल डाला है। और अब इसमें से छोटी छोटी लोई बना करके तैयार करेंगे हम। तो panipuri का साइज़ आपको जितना बड़ा या छोटा रखना है उसके हिसाब से आप लोई बना लीजिए इसमें से। तो मैं बहुत छोटा छोटा बना रही हूँ। सारी लोई बना करके ऐसी तैयार कर लेंगे और लोई को दबा करके हाथ से इस तरह से गोल कर लेंगे। अब एक एक उठाते जाएँगे और इस तरह से बेल करके तैयार करेंगे हम पतला पतला सा। तो ये देखिए इतना पतला मैंने बेला है इसे, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ये पतला भी। अब एक अब एक कॉटन का कपड़ा लेंगे, इसे गीला करके अच्छे से निचोड़ना है ताकि इसमें पानी ना रहे और उसी में हम सारी panipuri बना करके रखते जाएंगे। गेहूँ आटा का यहाँ पर आप परथन भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बेलने में प्रॉब्लम हो रही है तो। तो ये देखिए सारी panipuri मैंने बना करके तैयार कर ली है। अब एक कढ़ाई में हमने तेल चढ़ा करके रख दिया है। तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। जो panipuri हमने डाला है उसमें इस तरह कलछी से हम हिलाते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा तेल उसमें डालते जाएंगे। एक साइड जब फूल जाए तो इसे तुरंत पलट लीजिए और इसे छोड़ दीजिए ऐसे ही दो तीन सेकंड के लिए, ताकि ये नीचे से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और एकदम हाई फ्लेम पर डाल करके तुरंत इसे नहीं निकालना है, नहीं तो आपके जो panipuri है वो एकदम सॉफ्ट रहेंगे। तो थोड़ी देर इसे क्रिस्पी होने दीजिए, अच्छे से सिकने दीजिए, उसके बाद ये अच्छे से क्रंची हो जाते हैं। हाई फ्लेम पर मैंने सारे panipuri डाल दिए हैं। उसके बाद जैसे ही वो फूल जाती है एक साइड से, मैंने थोड़ा सा फ्लेम को मीडियम कर दिया है, या आप चाहें तो थोड़ा सा लो भी कर सकते हैं। और अच्छे से इसको क्रिस्पी होने तक हमें तलना है। तो ये देखिए सारे panipuri बहुत अच्छे से फूल करके आ रही है वापस। और ये लीजिए तैयार है हमारी panipuri. और इधर आलू भी मैंने उबाल करके इसका मसाला बना लिया है।
तो ये आवाज़ सुनी आपने, बहुत ही क्रिस्पी बनी है ये। थोड़ी देर ठंडा होने दीजिए, उसके बाद ये अपने आप ही क्रिस्पी हो जाते हैं। और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी सी panipuri तैयार है। तो आया ना आपके भी मुंह में पानी। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।